Hey, so hello everyone, this is CA Aakash Kandoi and I hope everyone of you is doing absolutely amazing. कल फाइनली वो कयामत की रात आने वाली है जिधर आपका एफआर का पेपर आपके हाथ में होगा, है ना। तो टेंशन मत लो, ये सुन के थोड़ा सा आपको ऐसे एकदम झटका सा लगा रहेगा, बट चिंता करने वाली बात नहीं है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा एफआर की कुछ लास्ट मिनट टिप्स, जो चीज आपको ध्यान में रखनी है, बट उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले जब आपको एफआर का पेपर मिलेगा तो आपके पास पंद्रह मिनट होता है रीडिंग टाइम। तो रीडिंग टाइम में करना क्या है? रीडिंग टाइम में basically you have to identify your best question. तो सबसे पहले आप कोई भी कंपलसरी क्वेश्चन मत पढ़ना, because वो तो अटेम्प्ट करना ही है। तो जो क्वेश्चन नंबर टू से लेकर क्वेश्चन नंबर सिक्स है वो ऊपर से रीड करना और आइडेंटिफाई करना कि आपको इसमें से कौन सा क्वेश्चन बहुत अच्छी तरीके से आता है। मतलब पहले पंद्रह मिनट में कंपलसरी क्वेश्चन सबसे लास्ट में पढ़ना, लास्ट में मतलब पेपर के लास्ट में नहीं, पंद्रह मिनट के लास्ट में पढ़ना। और सबसे पहले आप शुरुआत करोगे क्वेश्चन नंबर टू से सिक्स में आइडेंटिफाई करना अपना सीक्वेंस क्या रहेगा पेपर सॉल्व करने का, ठीक है। पंद्रह मिनट में आइडेंटिफाई कर लिया। उसके बाद आप जब पेपर अटेम्प्ट करोगे तो आपका first question should be your best question, जो सबसे अच्छा आता है वो आप सबसे पहले सॉल्व करना, <clears throat> ठीक है, क्योंकि first impression is the last impression ऐसा कहते हैं ना अपन, तो उसका मैटर करता तो है। तो आप सबसे पहले आपका जो बेस्ट क्वेश्चन है वो अटेम्प्ट करोगे। दूसरी चीज हो गई। तीसरी चीज, अगर कोई क्वेश्चन आपको आता है, आपको पता आपको अच्छे से आता है, लेकिन आपको पता है कि लेंदी होने वाला है, तो आप उसको पहले अटेम्प्ट नहीं करोगे, बराबर। जैसे for example business combination CFS, इसका अगर कोई बैलेंस शीट वाला क्वेश्चन आ गया, अरे आपको पता, मुझे पता आपको आता होगा, लेकिन it will consume time, तो सर करें ही नहीं क्या करना है, लेकिन पहले नहीं करना है, क्योंकि जब अपन फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं ना, पहला पेपर का पहला क्वेश्चन, तो थोड़ा संभल संभल के हाथ चलाते हैं, थोड़ा टेंशन रहता है अपने को। तो जब आप लेंदी क्वेश्चन चूज करो, वैसी लेंदी है, उसमें आप संभल संभल के करोगे तो और लेंदी बन जाएगा, तो ये नहीं करना है अपने को। तो आप जब पहला क्वेश्चन करोगे तो बेस्ट क्वेश्चन होना तो चाहिए, लेकिन वो छोटा होना चाहिए। छह छह सात सात मार्क वाले क्वेश्चन बहुत छोटे छोटे आते हैं, वो सब सॉल्व कर लेना पहले, ठीक है। उसके अलावा सर बड़े वाले क्वेश्चन फिर कब करें? पेपर के बीच में, है ना, लास्ट में मत करना, ऐसा नहीं कि छूट ही गया, बीच में किधर कर लेना। ये दूसरी चीज हो गई। तीसरी चीज, पूरे सौ मार्क का अटेम्प्ट करना। मैं मैं कान में आकर तुम्हारे चिल्लाऊंगा, मैं तुम्हारा सपने में आकर चिल्लाऊंगा, सौ मार्क से कम अटेम्प्ट किया तो ये कर मत देना येड़े की तरह। पूरा सौ मार्क का अटेम्प्ट करना है भाई अपने को, ठीक है। सौ मार्क का अटेम्प्ट करना है मतलब करना है। तो सौ मार्क का अटेम्प्ट करने से मेरा मतलब ये नहीं होता है कि आपको पूरा पेपर रट्टा आना चाहिए मुंह के ऊपर। It will, it is fine अगर आपको तीन चार क्वेश्चन ना आते हो पेपर के अंदर, जो आता है आपको पूरे एक सौ पच्चीस में से फिफ्टी सिक्सटी मार्क्स सेवेंटी मार्क्स का तो स्कोरिंग मिलेगा वर्स्ट के सिनेरियो में। तो उस सिक्सटी सेवेंटी मार्क्स में से अपने को फिफ्टी फिफ्टी फाइव लेकर आना है, और बाकी जो थर्टी मार्क्स का अपन अटेम्प्ट करेंगे उसमें पांच दस पंद्रह जो भी मिल सके वो अपने लिए बोनस हो जाएगा, राइट। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, लेकिन पूरा अटेम्प्ट करने पे फोकस करना, पेपर लेंदी रहने वाला है तो अकॉर्डिंगली आप अटेम्प्ट करना, ठीक है। उसके अलावा मेरे को एक चीज और बोलनी है कि एफआर के पेपर में ऐसे कुछ क्वेश्चन आपको दिखेंगे जो शायद नए हो, शायद आप रिकॉल नहीं कर पा रहे हो, तो इट इज फाइन, पैनिक मत करना एग्जाम के अंदर। पैनिक बटन दबाया गेम ओवर हो जाएगा, तो पैनिक आप नहीं करोगे, ये प्रॉमिस करके जाना। अरे नहीं आया तो नहीं आया, जो आता है उस पर फोकस कर। जब आप ठंडे दिमाग से सॉल्व करोगे ना, तो जो क्वेश्चन आता है वो सॉल्व करोगे, और उस कॉन्फिडेंस से जो नहीं आता है उसका भी थोड़ा बहुत तो कुछ ना कुछ लिख पाओगे। तो अटेम्प्ट पूरा करेंगे, दो फेज में पेपर को डिवाइड कर देना, एक जो पोर्शन आता है उसमें स्कोर करना, एक जो पोर्शन नहीं आता उसको अटेम्प्ट करके आ जाना, ठीक है। तो ये तो हो गया एफआर की टिप्स। बाकी घर पे आके पेपर डिस्कस मत करना, पेपर फाड़ देना। उसके अलावा ये तो एग्जाम के रिगार्डिंग टिप्स हो गए। उसके बाद उसके अलावा दो चीज करके जाना प्लीज एग्जाम में जाने के पहले, तीन लोग की ब्लेसिंग्स, मॉम डैड भगवान। तो मॉम डैड के चरण स्पर्श, पैर छू के जाना, ठीक है। It it will give you positivity. उसके अलावा भगवान के सामने प्लीज प्रे करके जाना। तो बस इतना सा कर लो, बाकी काम बन जाएगा, चिंता करने वाली बात नहीं है। And would like to wish you all the best for exams. आप अच्छे से करोगे, आपने मेहनत की है मैं जानता हूँ, तो इस मेहनत को रियलाइज करने का टाइम आ गया है। बस अपने ऊपर भरोसा रखो, भगवान पे भरोसा रखो, सब अच्छा होगा। एंड अगर एग्जाम में टेंशन आए तो हंस देना, कीप स्माइलिंग। आप जब हंसोगे तो टेंशन छूमंतर हो जाएगा। भले ही अपन फेक स्माइल कर रहे हैं, लेकिन करके तो देखो फर्क पड़ता है, ठीक है। एंड चिंता मत करो, आपने बहुत अच्छा प्रिपरेशन किया है, अपना बेस्ट देने का ट्राई करो, बाकी सब भगवान पे छोड़ दो, ठीक है। अपना बेस्ट जरूर देना, लेकिन चलो bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.